भारतीय टीम के स्टार खिलाड़ी Prithvi Shaw फिर से विवादों में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वह एक महिला के साथ हाथापाई करते हुए दिख रहे हैं। पुलिस के मुताबिक यह मामला सेल्फी को लेकर शुरू हुआ था। पृथ्वी के दोस्त ने कुछ लोगों पर पृथ्वी द्वारा सेल्फी न लेने पर गाड़ी का शीशा तोड़ने और बेसबॉल बैट से हमला करने का आरोप लगाया है। वहीं इस मामले में पुलिस ने एक व्यक्ति को गिरफ्तार भी किया है। हालांकि इंटरनेट पर इस घटना का कथित वीडियो सामने आने के बाद पृथ्वी भी विवादों में घिरते हुए नजर आ रहे हैं। वे पहले भी कई बार गलत वजहों से सुर्खियों में रह चुके हैं। कभी डोप टेस्ट तो कभी फिटनेस की वजह से Prithvi Shaw चर्चाओं में रह चुके हैं। साल 2019 में बीसीसीआई ने डोपिंग टेस्ट में फेल होने की वजह से Prithvi Shaw पर 8 महीने का प्रतिबंध लगाया था। विवाद सामने आने के बाद Prithvi Shaw ने अपनी सफाई में कहा था कि मैंने गलती से कफ सिरप ले लिया था। उन्होंने कहा था मेरी तबीयत खराब थी और तभी मैंने पापा को फोन लगाया कि मुझे खांसी जुकाम है, तो उन्होंने कहा कि एक कफ सिरप ले ले, सब ठीक हो जाएगा। मैंने उस समय गलती ये की कि अपने फिजियो को नहीं बताया, जो कि बिल्कुल गलत था। डोप टेस्ट विवाद के बाद Prithvi Shaw ने घरेलू क्रिकेट में शानदार वापसी की, लेकिन उन्हें टीम इंडिया में जगह नहीं मिली। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि पृथ्वी को मोटापे की वजह से भी नजरअंदाज किया जा रहा है। यह भी कहा गया कि पृथ्वी मैदान पर अपनी उम्र के हिसाब से काफी धीमे हैं, उन्हें और चुस्ती फुर्ती की आवश्यकता है। भारतीय क्रिकेट में यो-यो टेस्ट पिछले कई वर्षों से चर्चा का विषय भी रहा है। कोरोना से पहले तक भारतीय टीम में चयन के लिए इस टेस्ट को पास करना बेहद जरूरी था। कोरोना के समय इसमें ढील दी गई। यो-यो टेस्ट के कारण ही भारतीय खिलाड़ियों की फिटनेस में काफी सुधार भी देखने को मिला है। वहीं जब आईपीएल के 15वें सीजन से पहले भारतीय खिलाड़ियों का यो-यो टेस्ट हुआ था तो उसमें Prithvi Shaw ने भी यो-यो टेस्ट दिया था, लेकिन Prithvi Shaw फेल हो गए थे। वे मोटापे की वजह से यो-यो टेस्ट भी पास नहीं कर पाए थे। उस वक्त भी Prithvi Shaw काफी सुर्खियों में रहे थे। वहीं वैलेंटाइन डे के मौके पर भारतीय टीम के खिलाड़ी Prithvi Shaw के इंस्टाग्राम हैंडल से एक फोटो शेयर की गई, जिसमें उनके साथ उनकी गर्लफ्रेंड निधि भी नजर आ रही थी। पोस्ट में पृथ्वी ने उन्हें वाइफ कहते हुए विश किया था। हालांकि खास बात यह रही कि उन्होंने वो पोस्ट कुछ देर बाद ही डिलीट कर दिया। पृथ्वी ने अपने इस पोस्ट पर सफाई भी दी और कहा कि ये तस्वीर उन्होंने नहीं पोस्ट की है, किसी ने फोटो एडिट करके ये तस्वीर पोस्ट की है।